हेलो फ्रेंड्स, अपन यहाँ पे gongura pork curry बनाने का सबसे आसान तरीका बताते हैं। ये वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिए। देखिए gongura pork curry कैसे बनाते हैं, किस तरीके से बनाते हैं, ये वीडियो को मैं आपको सब कुछ जानकारी देने वाला हूँ। तो देखिए मैंने ले लिया हूँ यहाँ पे डेढ़ किलो pork ले लिया हूँ। देखिए इस तरीके से सॉफ्ट ही सॉफ्ट ही अच्छा तरीके से धुलाई करके लगा दीजिए इस तरीके से। देखिए मैंने यहाँ पे गंगूरा लिया हूँ, एक बड़ा वाला कट्टी मैंने यहाँ पे गंगूरा लिया हूँ। इसको पूरी पत्ता निकालनी है, डंडों का यूज नहीं करनी है। इस तरीके से देखिए गंगूरा को इस तरीके से छील लेते हैं। देखिए मैंने सारे का सारा गंगूरा छील लिया हूँ। एक बाउल में इसको ऐड करते हैं। इस तरीके से गंगूरा को ऐड करनी है। अभी इसमें गंगूरा को क्या है, अच्छा तरीके से पानी डाल के इसको धुलाई कीजिए, क्योंकि इसमें डस्ट पूरा मट्टी लगा हुई रहती है। तो इसको अच्छा तरीके से वॉश कर लेनी है पानी में, दो से तीन पानी धुलाई कीजिए। देखिए इस तरीके से धो दीजिए। तो देखिए अभी इसको पानी निचड़ने के बाद इसको कटिंग करनी है। देखिए इस तरीके से, चाहे तो आप पेस्ट करके भी डाल सकते हैं, जो आपको इजी हो। देखिए मैंने इस तरीके से बारीक तरीके से यहाँ पे कटिंग कर लिया हूँ गंगूरा को। तो देखिए इस तरीके से गंगूरा को मैंने कटिंग कर लिया हूँ सारे गंगूरे। देखिए इस तरीके से अभी अपन एक इसको एक बाउल में उठा देते हैं। मैंने देखिए दो बड़ी वाली प्याज लिया ताकि ये दो सौ के ऊपर है। तो देखिए ऑनियन को इस तरीके से अपन फाइन चॉप कर लेनी है। देखिए पहले गट लगा दीजिए, उसके बाद इसको फाइन चॉप कर लेनी है इस तरीके से। देखिए मैंने यहाँ पे दो पीस ग्रीन चिल्ली ले ली हूँ। ग्रीन चिल्ली को छोप नाइस भी नहीं, मीडियम साइज़ का इसको चॉप कर लेते हैं इस तरीके से। देखिए मैंने यहाँ पे ऑयल लिया हूँ, सेवेंटी से एटी ग्राम मैंने ऑयल ले लिया हूँ। यहाँ पे मैंने जीरा ऐड करता हूँ इस तरीके से। दो स्पून मैंने कटी हुई ग्रीन चिल्ली इसमें ऐड कर दिया हूँ। अभी इसमें ऐड करेंगे चॉप वाली ऑनियन। तो देखिए इस तरीके से मैंने चॉप ऑनियन ऐड कर दिया हूँ। इसको अच्छा तरीके से भूज लेते हैं, इस तरीके से भूज लेनी है इसको, ताकि थोड़ा ब्राउन कलर ना आ जाए तब तक इसको भूज लीजिए इस तरीके से। देखिए अभी इसमें अपन ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट एक दो स्पून इसमें ऐड कीजिए। अब इसमें एक स्पून बड़ी वाली हल्दी ऐड कीजिए। इसको अच्छा तरीके से मिक्स करें ताकि ये पूरा तरीके से फ्राई ना हो जाए, तब तक इसको फ्राई कर लेनी है इस तरीके से। देखिए इसको पूरा तरीके से मैंने फ्राई कर दिया हूँ। अभी इसमें अपन ऐड करते हैं pork मीट ऐड करनी है इस तरीके से। देखिए यहाँ पे मैंने pork मीट ऐड करके अच्छा तरीके से इसको मिलाया है। इसको तब तक मिला लेनी है, तब तक पानी नहीं छूटेगा तब तक इसको मिलाते जानी है। तो देखिए मैंने इसको अच्छा तरीके से मिला दिया हूँ। अभी इसमें अपन नमक ऐड करनी है, एक बड़ी वाला स्पून यहाँ पे नमक का ऐड कीजिए। यहाँ पे कश्मीर लाल मिर्ची ऐड करनी है। देखिए एक स्पून मैंने बड़ी वाला कश्मीर लाल मिर्ची ऐड किया हूँ। यहाँ पे मैंने दो टेबल स्पून मैंने धनिया पाउडर ऐड किया हूँ। एक टेबल स्पून मैंने यहाँ पे जीरा पाउडर ऐड किया हूँ। एक चौथाई चम्मच यहाँ पे गरम मसाला ऐड करनी है। थोड़ा एक टी स्पून मैंने हींग पाउडर ऐड किया हूँ। इसको अच्छा तरीके से मिला लीजिए। इस तरीके से इसको मिला लेनी है। इसको बढ़िया तरीके से मिला लीजिए। देखिए अभी अपन टमाटर को चॉपिंग कर लेते हैं ना। इस तरीके से इसको चॉपिंग करनी है। इस तरीके से गार्ड लगा दीजिए। फाइन चॉप नहीं करनी है, लंबा लंबा चॉप करनी है इस तरीके से टमाटर को। देखिए अभी टमाटर अपन ऐड करते हैं। ये बीचों में अपन टमाटर को ऐड करनी है। इस तरीके से मैंने यहाँ पे ढक्कन लगा दिया हूँ। पाँच से दस मिनट तक इसको लो फ्लेम में ढक्कन लगा दीजिए। देखिए टमाटर भी इतना बढ़िया से गलती है। तो देखिए पहले टमाटर को इसको यहाँ पे मैश कर लीजिए इस तरीके से। उसके बाद इसको सब्जियों को चला लीजिए इस तरीके से। तो टमाटर भी अच्छा तरीके से गल गया है। तो देखिए इस तरीके से अपन pork curry अच्छा तरीके से बना लेते हैं। अभी देखिए अभी इसमें यहाँ पे अपन गंगूरा ऐड करनी है। देखिए गंगूरा को मैंने काट कर लगाया था, इसको अपन ऐड करके थोड़ा सा इसको मिला लेते हैं। मिलाने के बाद क्या है, अपन इसको ढक्कन लगा देना है। देखिए मैंने यहाँ पे ढक्कन लगा दिया हूँ। पाँच से दस मिनट तक इसको लो फ्लेम में अच्छा से ढक्कन लगा दीजिए। देखिए दस मिनट हो चुकी है। मैंने यहाँ पे इतना बढ़िया से हमारा गंगूरा भी गल चुकी है। इस तरीके से यहाँ पे gongura pork curry बनाने के लिए बहुत ही अच्छा, बहुत ही आसान तरीके रहती है। खाने में भी इतना ही टेस्टी रहती है। तो देखिए अपन का गंगूरा की सब्ज़ी इस तरीके से बना गया है। तो देखिए अभी इसको अपन अच्छा तरीके से बना लेते हैं। तो देखिए गंगूरा की सब्ज़ी इसमें लो फ्लेम लगा के इसको ढक्कन लगा दीजिए दस से पंद्रह मिनट तक के लिए ये पकने के लिए। तो अब से अब इसमें ग्रेवी निकालेगा, पानी छोड़ देगा। देखिए इस तरीके से गंगूरा से इतना बढ़िया से गल चुके हैं। जितना गल गया है उतना ही अच्छा सब्जी बनेगी। तो देखिए इस तरीके से इसको अच्छा तरीके से मिला लीजिए। तो देखिए इस तरीके से इसको मिलानी है परफेक्ट तरीके से। देखिए कितना बढ़िया, कितना आसान से हमारा गंगूरा की सब्ज़ी बन चुकी है। अभी इसमें अपन ऐड कर देंगे हरा धनिया। जो अपन का घर में हरा धनिया हो वो ऐड करें। जो अपन नहीं खा हो तो, तो इसको स्किप कर सकते हैं। इस तरीके से अपन pork का करी आराम से इजी तरीके से बना सकते हैं gongura pork. देखिए gongura pork का वीडियो शुरू से लास्ट तक बगैर स्किप करे ज़रूर देखिए। आपको बीच में स्किप करे तो क्या है, बीच का फ्लेवर पता नहीं चलेगा। तो देखिए मैंने एक बाउल में इसको शरबत करता हूँ। इस तरीके से गंगूरा की सब्ज़ी बहुत बढ़िया, बहुत ही टेस्टी होती है। जो आपने खाना पसंद करे वो इजी आराम से खा सकते हैं। इस तरीके से इतना बढ़िया, इतना टेस्टी गंगूरा की सब्ज़ी मैंने बना के तैयार किया हूँ। देखिए इस तरीके से। देखिए दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हुआ हमारा चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। देखिए वीडियो में नया हो, वीडियो में नया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। थैंक यू फ्रेंड्स, नेक्स्ट मिलते हैं नए नए वीडियो के साथ में। Thank you.